यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का नाम डालना है, यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल डालना है, यहाँ पर उसका पर्पस डालना है। उसके बाद क्रिएट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। O-Tracker का आइकॉन इकोसिस्टम के डैशबोर्ड से रिमूव किए जाने के बाद से यूजर और फाउंडर अभी O-Tracker को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं और जिन यूजर ने O-Tracker का ट्रैकिंग कोड अपने वेबसाइट में लगाया है उन्हें अपने वेबसाइट के ट्रैफिक डिटेल की जानकारी नहीं मिल रहा है। अब ऐसे में सवाल यह उत्पन्न हो रहा है कि जिन यूजर ने O-Tracker का ट्रैकिंग कोड अपने वेबसाइट में लगाया है उन्हें अपने वेबसाइट की ट्रैफिक डिटेल की जानकारी लेने के लिए कोई दूसरा वेब सोल्यूशन ढूंढ लेना चाहिए या फिर उन्हें कुछ दिनों तक इंतज़ार करना चाहिए जब तक O-Tracker का पेड वर्जन एक्टिव नहीं हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिन यूजर ने O-Tracker का ट्रैकिंग कोड अपने वेबसाइट में लगाया है वे अब तक O-Tracker का फ्री वर्जन इस्तेमाल कर रहे थे, यानी उन्हें अपने वेबसाइट के ट्रैफिक डिटेल की जानकारी लेने के लिए किसी तरह का कोई रकम पे नहीं करना पड़ रहा था। वे फ्री में O-Tracker को इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन अब O-Tracker पेड होने जा रहा है, इसलिए O-Tracker के फ्री वर्जन को बंद कर दिया गया है, क्लोज कर दिया गया है और इसी वजह से O-Tracker का आइकॉन इकोसिस्टम के डैशबोर्ड से रिमूव कर दिया गया है। जिन यूजर ने O-Tracker का ट्रैकिंग कोड अपने वेबसाइट में लगाया है और O-Tracker को इतने दिनों तक फ्री में इस्तेमाल करने के बाद उन्हें ऐसा लग रहा है कि O-Tracker के डैशबोर्ड में उनके वेबसाइट का दिखाए जाने वाला ट्रैफिक डिटेल उनके लिए यूजफुल है और वे आगे भी इन ट्रैफिक डिटेल के बारे में जानना चाहते हैं, तो उन्हें कुछ दिनों तक वेट करना चाहिए, उन्हें कुछ दिनों तक इंतज़ार करना चाहिए जब तक कि O-Tracker का पेड वर्जन लॉन्च नहीं हो जाता है, एक्टिव नहीं हो जाता है। साथ ही O-Tracker के पेड वर्जन में यूजर को अपने वेबसाइट के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी मिलेगा, क्योंकि O-Tracker का जो फ्री वर्जन था उस वर्जन में कुछ ऐसे फीचर थे, कुछ ऐसे ऑप्शंस थे जिन्हें कि बंद कर दिया गया था। फ्री वर्जन में उस फीचर को एक्टिव नहीं किया गया था, लेकिन O-Tracker के पेड वर्जन में सभी फीचर को एक्टिव किया जाएगा। इसलिए O-Tracker का पेड वर्जन का सब्सक्रिप्शन पैकेज लेने के बाद यूजर अपने वेबसाइट के ट्रैफिक डिटेल के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। तो ऐसे यूजर जो O-Tracker का सब्सक्रिप्शन पैकेज लेकर भी O-Tracker को इस्तेमाल करना चाहते हैं उन्हें कुछ दिनों तक वेट करना चाहिए जब तक कि O-Tracker का पेड वर्जन एक्टिव नहीं हो जाता है। इसके अलावा जो नए यूजर हैं जिन्होंने इकोसिस्टम में अपना अकाउंट नया नया क्रिएट किया है और वे O-Tracker को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वे अभी भी O-Tracker को सात दिनों के लिए फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। O-Tracker को सेवन डेज के लिए फ्री में इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने इकोसिस्टम में लॉगिन हो जाना है और लॉगिन होने के बाद यहाँ मार्केट प्लेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
क्लिक करते ही आपके सामने ओ कनेक्ट और O-Tracker का ऑप्शन दिखेगा, जिसमें O-Tracker को इस्तेमाल करने के लिए O-Tracker के ऑप्शन में गेट इट नाउ वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देगा। एक ऑप्शन है start your seven days free trial and दूसरा ऑप्शन है सब्सक्राइब नाउ का। अभी जब आप सब्सक्राइब नाउ वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो कोई रिस्पॉन्स होता हुआ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि O-Tracker का पेड वर्जन को अभी इस सब्सक्राइब नाउ वाले बटन से लिंक नहीं किया गया है। O-Tracker का सेवन डेज फ्री ट्रायल इस्तेमाल करने के लिए आपको start your seven days free trial वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप नज़र आएगा। इस पॉपअप में आपको स्टार्ट नाउ वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस स्टार्ट नाउ वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा, your trial period started successfully for O tracker, यानी आप अभी से O-Tracker को सात दिनों के लिए फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर काउंट अप का एक ऑप्शन दिखाई देगा और जैसे जैसे सात दिन बीतेगा वैसे वैसे वह इस तरह से बढ़ता हुआ नजर आएगा। और जब आपका सात दिन खत्म हो जाएगा तब O-Tracker को इस्तेमाल करने के लिए आपको O-Tracker का सब्सक्रिप्शन पैकेज लेना होगा। वहीं O-Tracker एक्टिव होने के बाद O-Tracker का आइकॉन आपके इकोसिस्टम के डैशबोर्ड में यहाँ पर नज़र आएगा, जिस पर क्लिक करने के बाद आप O-Tracker के डैशबोर्ड में चले आएंगे और O-Tracker का डैशबोर्ड कुछ इस तरह से नज़र आएगा। यहाँ पर क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, बटन दिखेगा, इस बटन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का नाम डालना है। यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का नाम डालना है, यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल डालना है, यहाँ पर उसका पर्पस डालना है। उसके बाद क्रिएट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। क्रिएट वाले बटन पर क्लिक करते ही आपका वेबसाइट O-Tracker के डैशबोर्ड में ऐड हो जाएगा और ऐड होने के बाद वह यहाँ पर दिखाई देगा। और जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद एक ट्रैकिंग कोड आएगा और उस ट्रैकिंग कोड को आपको अपने वेबसाइट में लगाना है। और ट्रैकिंग कोड को वेबसाइट में लगाने के 24 घंटे के बाद आपके वेबसाइट का ट्रैफिक डिटेल O-Tracker के डैशबोर्ड में दिखाई देने लगेगा। तो इस तरह से नए यूजर O-Tracker को अभी भी सात दिनों के लिए फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे comment में पूछ सकते हैं।